mahnoor baloch को Showbiz में लाने वाला कौन? माजी की मारूफ अदाकारा mahnoor baloch ने इंकशाफ किया है कि जब वो बहुत छोटी थी तो कैमरे के सामने आने से घबराकर छुप जाती थी। हम टीवी की बानी sultana siddiqui और ससुराल के इसरार पर इन्होंने अदाकारी शुरू की थी। mahnoor baloch आमतौर पर अपनी निजी जिंदगी के हवाले से बहुत कम इंकशाफात करती हैं। ताहम एक प्रोग्राम में इन्होंने इंकशाफ किया कि हम टीवी की बानी sultana siddiqui इनके शौहर की फुप्पी हैं। अदाकारा ने बताया कि sultana siddiqui के इसरार पर इन्होंने Showbiz इंडस्ट्री में कदम रखा। महनूर ने बताया कि इन्हें अदाकारी का कोई शौक नहीं था। कम उम्री में हादसाती तौर पर अदाकारा बनी और फिर Showbiz इंडस्ट्री का हिस्सा बनकर रह गईं। mahnoor baloch ने बताया कि चूंकि इनकी शादी हो चुकी थी तो इन्हें कुछ मालूम नहीं था कि जिंदगी में आगे क्या करना है। जो मौके मिल रहे थे वो इनका तजुर्बा कर रही थी। अदाकारा ने बताया कि वो कैमरे के सामने आने से घबराती थी। इन्होंने बताया कि कैमरे को देखकर मैं किसी कोने में जाकर छुप जाती थी, लेकिन sultana siddiqui मेरे ससुर को फोन करके इसरार करती थी कि मैं किसी तरह कैमरे के सामने आ जाऊं। sultana siddiqui ने ही मुझे अदाकारी करने पर रजामंद किया। महनूर ने यह भी इंकशाफ किया कि इनके ससुराल वाले इनके अदाकारा बनने के ख्याल पर रजामंद थे क्योंकि इनके ससुर अपनी बहन sultana siddiqui से बहुत करीब थे। महनूर ने बताया कि ससुराल का डर था कि वो कहीं नाराज ना हो जाएं, इसलिए अदाकारी करने पर रजामंद हुई। mahnoor baloch माजी के मकबूल ड्रामों में काम कर चुकी हैं, जिनमें मारवी, हकीकत, लेडीज पार्क, नूरपुर की रानी, इश्क इबादत शामिल हैं। मेजबान की जानिब से 2004 के एक वाकये का तस्करा किया तो mahnoor baloch ने बताया कि एक शख्स था जिनका कहना था कि वो मेरे शौहर हैं। अदाकारा ने कहा वो शख्स खतरनाक उस वक्त हुआ जब वो घर पर भी आने लगे। वो शिज़ोफ्रेनिया बीमारी में मुब्तला थे और अपने जहन ही जहन में इन्होंने सोचा हुआ था कि मेरा इनके साथ छुपकर निकाह हुआ है। उन्होंने बताया कि जब वो शख्स घर आया तो उसे बताया गया कि मेरे हकीकत में शौहर कोई और हैं। जवाब में इस शख्स ने मेरे शौहर के सामने कहा कि बड़े देखे हैं तुम जैसे, हर कोई mahnoor baloch का शौहर बनकर आ जाता है। जब इनके घर वालों को पता चला कि मज़कूरा शख्स को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है, तब इन्होंने बताया कि इनकी जहनी हालत ठीक नहीं है।